हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए आज बात करते हैं रेलवे एनटीपीसी के एग्ज़ाम के बारे में। तो दोस्तों, क्या रेलवे का एनटीपीसी जो एग्ज़ाम है वो नई परीक्षा नीति के अनुसार होने वाली है? क्या रेलवे एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम है वो एनआरए द्वारा करवाई जाएगी, यानी नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी करवाएगी? क्या नई परीक्षा नीति के तहत हमको सीईटी यानी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट देना होगा? क्या है नई घोषणा, सरकार की तरफ से क्या बातें की गई है? तो चलिए आज हम इसी के ऊपर बात करने के लिए ये वीडियो बनाए हैं। तो इससे पहले आपको अगर मेरा चैनल अच्छा लगे तो ज़रूर इसे लाइक सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं कि क्या है वह खबर जिसके द्वारा इतना हाहाकार मचा हुआ है। तो देखिए, ये है आज का खबर, सरकारी भर्तियों के लिए अब एक टेस्ट, सरकारी भर्तियों के लिए अब एक टेस्ट होगा। तो देखिए क्या है यहाँ पर कैबिनेट के फैसले पहले देख लेते हैं। ग्रुप बी व ग्रुप सी के लिए राष्ट्रीय एजेंसी कराएगी इम्तिहान। राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी के गठन को केंद्र सरकार ने दे दी है मंजूरी। पहले चरण में Rrb, एसएससी और आईबीपीएस को जोड़ा गया। देखिए Rrb यानी Rrb जो है वो एनटीपीसी का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है। तो क्या ये Rrb जो है वो इस बार की एनटीपीसी एग्ज़ाम जो है वह नहीं करवाएगी और उसके बदले एनआरए यानी नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी जो सरकार द्वारा गठित की गई है वो एग्ज़ाम कराएगी। तो इसके विषय के बारे में हम जानेंगे, लेकिन पहले देखते हैं कि सरकार ने क्या घोषणा की है। तो चलिए इसको देखते हैं। सरकारी भर्ती प्रक्रिया में सुधार की बड़ी पहल करते हुए केंद्रीय कैबिनेट ने राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी एनआरए के गठन को मंजूरी दे दी है। अब ग्रुप बी और ग्रुप सी के नॉन टेक्निकल पदों पर भर्तियों के लिए आवेदकों को एक ही ऑनलाइन यानी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सीईटी देना होगा। इस टेस्ट के आधार पर वे अलग-अलग विभागों में भर्ती के लिए मुख्य परीक्षाओं में शामिल होने के पात्र होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट को हुई बैठक में यह फैसला लिया गया। तो एनआरए के लिए सरकार ने यहाँ पर जो है पंद्रह सौ सत्रह दशमलव पाँच सात करोड़ रुपये आवंटित किए हैं। इसे तीन साल के लिए, तीन साल में व्यय किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर, डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बताया कि आगे केंद्रीय सेवाओं से जुड़े अन्य भर्ती बोर्डों को भी इससे जोड़ा जाएगा। अभी केंद्रीय स्तर की नौकरियों से करीब दो बीस भर्ती बोर्ड हैं। प्रत्येक जिले में बोर्ड का एक केंद्र होगा और इस पे ये सारी बातें जो है की गई है। और इसका जो टेस्ट का जो मान्यता होगा वो तीन साल के लिए होगा। तो सीईटी की अहम खूबियाँ, ये सारी जानकारी आज निकल के आ रही है। लेकिन बात है 2019 में, क्योंकि बहुत सारे लड़के हैं जिन्होंने कि 2019 में ही फॉर्म डाला था और वो अभी भी rrb एनटीपीसी के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और उसके एग्ज़ाम के बारे में प्रश्न पूछ रहे हैं। तो ये 2019 का जो नोटिफिकेशन था उसी के अनुसार जो है ये परीक्षा होगी। आने वाली जो भर्तियां होंगी वो rrb के द्वारा नहीं होगी, बल्कि वो एनआरए करवाएगी। अतः हम यह कहना चाह रहे हैं कि अभी जो वर्तमान रिक्तियां हैं या वर्तमान जो वैकेंसी है उसको भरने के लिए जो 2019 में सर्कुलर जारी किया गया था वो 2019 वाला एनटीपीसी एग्ज़ाम वह rrb ही करवाएगी। तो आपको इससे कोई मतलब नहीं है कि कौन सा कोई एग्ज़ाम करवाए, आप अपने तैयारी पे ध्यान दीजिए। और ऐसा अगर कोई बोलता है तो वो गलत है कि यह इस बार भी एनआरए एग्ज़ाम करवाएगी। इस बार जो एग्ज़ाम होगा वो rrb के द्वारा ही करवाया जाएगा। अब ये एग्ज़ाम कब होगा, प्रश्न इस पर है। एग्ज़ाम कब होगा, तो एग्ज़ाम का जो डेट है, एग्ज़ाम का जो डेट है वो rrb अभी तक डिसाइड नहीं कर पाई है। कोरिजेंडम पे कोरिजेंडम टेक्निकल बिट्स ये सब निकालते जा रही है और अभी कोरिजेंडम जो है अभी 9 rrb के द्वारा निकल चुका है और ये अभी तक फाइनल नहीं कर पाया है। इसका कारण क्या है? कोविड। कोविड नाइन्टीन के कारण जो है अभी सरकार यह तय नहीं कर पा रही कि वो जो इतनी बड़ी संख्या में छात्र हैं, करीब 2.5 करोड़ छात्र जो हैं जो rrb, NTPC और ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम है उसके लिए वेटिंग कर रहे हैं। तो यह सबसे बड़ी बात है कि सर ये जो महामारी है वो जब कंट्रोल में होगा सरकार शायद एग्ज़ाम ले पाए। तो चलिए यही जानकारी हमको देना था। आपको अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही जानकारी आपको समय-समय पे मिलते रहे, इसलिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।